सैन डिएगो कॉमिक कॉन में मार्वल और डीसी क्या करने वाले हैं, उस पर बहुत अटकलें चल रही है। तो मैंने सोचा इन अटकलों पे हम भी हाथ सेक लेते हैं।
क्या बढ़िया था गुरु।
खासकर तब जब डीसी की गलियारों से एक महत्वपूर्ण खबर आई है सुपरमैन की वापसी की।
और वेलकम टू द चैनल जो प्लेटफॉर्म है एमसीयू, डीसी और फ़िल्मों की हर खबर का। Just a review.
Comic Con 2022 बहुत जल्द आ रहा है दोस्तों, जहाँ मार्वल हमेशा बड़ी बड़ी अनाउंसमेंट करता है। जैसे ये अनाउंसमेंट जहाँ लोकी को as Avenger one villain announce किया गया था,
I am Loki of Asgard.
या फिर ये अनाउंसमेंट जहाँ जॉश ब्रोलिन को लाया गया था ताकि उन्हें एज थैनोस इंट्रोड्यूस किया जाए। पर इस बार खबर डीसी की गलियारों से आई है। अपने कॉमिक कॉन पैनल में डीसी क्या करने वाली है उस पर एक ऑलमोस्ट कंफर्म्ड खबर आई है। डेडलाइन, जो कि एक रेप्यूटेड पत्रिका है, उन्होंने खबर दी है कि डीसी ना सिर्फ अपने आने वाली फिल्म्स जैसे ब्लैक एडम और Shazam Fury of the Gods के ट्रेलर्स या टीजर्स दिखाएगी, पर हेनरी कैविल सरप्राइज एंट्री करेंगे और अपना रिटर्न अनाउंस करेंगे एज सुपरमैन। अब ये बड़ी खबर इसीलिए है क्योंकि ये काफी अटकलें चल रही थी कैविल को एज सुपरमैन के रोल से हटा दिया जाएगा और कॉमिक्स से एक ब्लैक सुपरमैन कैल्विन एलिस को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। अगर ये सैन डिएगो कॉमिक कॉन वाली खबर सच हुई तो उन Rumours पर विराम लग जाएगा और कैविल ही रहेंगे डीसीयू के सुपरमैन। ब्लैक सुपरमैन मूवी एक अलग कंटिन्यूटी में होगी जिसे प्रोड्यूस कर रहे हैं माइकल बी जॉर्डन। उसी पत्रिका ने यह भी खबर दी है कि कैविल ब्लैक एडम मूवी में भी दिखेंगे और शायद वो शज़ाम 2 में भी दिखेंगे, उस शज़ाम 1 के इस सीन के कंटिन्यूएशन में जहां बिली बैस्टन सुपरमैन से मिलता है। मार्वल की गलियारों से अटकलें काफी गर्म है कि मार्वल इस बार हॉल एच पैनल में कुछ बड़े अनाउंसमेंट जैसे फैंटास्टिक फोर कास्टिंग अनाउंसमेंट कर सकता है। एक बड़ा र्यूमर ये भी चल रहा है कि फैंटास्टिक फोर के एक किरदार द थिंग की कास्टिंग हो गई है। इस रोल के लिए सेलेक्ट किए गए हैं शायद जेसन सीगल, जिन्होंने इससे पहले प्रचलित TV sitcom How I Met Your Mother में मार्शल का रोल निभाया था। अब ये सिर्फ र्यूमर है, अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है, पर ये एक इंटरेस्टिंग कास्टिंग चॉइस होगी कंसिडरिंग सीगल मोस्टली मोकैप में ही रहेंगे और उनकी सिर्फ आवाज सुनाई देगी जो काफी भारी आवाज है। या फिर ये भी हो सकता है कि म्यूटेंट प्रोजेक्ट्स पर अनाउंसमेंट करेगा मार्वल, इसीलिए कॉमिक कॉन के ठीक पहले मिस मार्वल में ये कार्ड खेला गया।
Kamala, there's something different in your genes. Like, like a mutation.
हो सकता है इसी के साथ ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर में म्यूटेंट स्टॉर्म की एंट्री का अनाउंसमेंट भी किया जाए। इसका ब्लैक पैंथर से कॉमिक्स में गहरा नाता है। जहां ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर की बात हुई, एमसीयू के नेक्स्ट रिलीज है वो, और उस पर तो बड़ा कुछ होगा ही, शायद ट्रेलर रिलीज के अलावा मार्वल शायद फेज 4-5 किस तरफ जा रहा है, यानी अगला बड़ा एवेंजर लेवल मूवी क्या होगा, इस पर भी कुछ बात कर सकता है। मार्वल वाला एक और र्यूमर जो बहुत ज्यादा चल रही है वो है डॉक्टर डूम की कास्टिंग, जो कि है फैंटास्टिक फोर विलन, पर बहुत ज्यादा बात चल रही है। हावियर बर्दाम से लेके अनगिनत बड़े एक्टर्स के नाम जुड़ रहे हैं इस किरदार के साथ। पॉसिबल है कि मार्वल इन स्पेकुलेशन का अंत करे और बता दे कौन होगा उन, उनका विक्टर वॉन डूम। जो भी खबर होगी आपका ये नर्ड जरूर वीडियोस लाएगा उन बड़ी गर्मा गर्म खबरों पर।
लाइक सब्सक्राइब का बटन दबा लो अगर आपको और ऐसे वीडियोस देखने हैं तो।
नोटिफिकेशन घंटी बजाना मत भूलना ताकि वीडियोस पर अपडेट्स मिलते रहे आपको।
और ऐसे एमसीयू डीसी खबरों के लिए देखते रहिए जस्ट अ रिव्यू।
और जस्ट नर्डी व्यू के अपडेट्स के लिए और छोटे बड़े स्निपेट्स के लिए मुझे फॉलो कीजिए at the rate pro nerdy view two zero one में।
और इंग्लिश रिटर्न रिव्यूज और चैनल अपडेट्स के लिए मुझे आप फॉलो कर सकते हैं Proneet diary dot blogspot dot com में।